Class 9 Math Chapter 13 Surface Areas and Volume Exercise 13.6 तो सबसे पहले हम यह देखते हैं कि इस exercise में किस-किस formula का use होगा सबसे पहले हमारे पास curved surface area of cylinder 2 pi rh total surface area of cylinder 2 pi r into h plus r यह आप पिछली exercise में कर चुके हो तो इस exercise में आप volume of cylinder निकालोगे और volume of cylinder का formula होता है pi r square h और next formula है हमारे पास volume of pipe यह इसको आप hollow cylinder भी कह सकते हैं यह solid cylinder है जिसका volume होगा pi r square h ठीक है यह solid cylinder है जैसे कि कोई सरिया हो ठीक है या फिर लकडी का कोई बेलन हो ठीक है वो क्या है solid cylinder है और दूसरी बात है pipe pipe क्या होता है hollow cylinder होता है खोकला होता है अंदर से जैसे इस तरह का जैसे यह मैंने cylinder मनाया है hollow cylinder है यह कोई अंदर से क्या है यह खोकला है ठीक है अगर इस pipe का volume निकालना हो तो pipe का volume क्या होगा external volume of cylinder minus internal volume of cylinder ठीक है तो यह formula आप note कर लो volume of cylinder pi r square h और volume of pipe कैसे निकालेंगे यानि कि hollow cylinder का volume कैसे निकालेंगे external volume of cylinder minus internal volume of cylinder तो आप इसकी exercise करते हैं question number one है the circumference of the base of a cylindrical vessel is 132 centimeter and its height is 25 centimeter how many liter of water can it hold देखो हमारे पास क्या है एक cylindrical vessel है ऐसा बरतन है जो cylinder की shape का है और इसने हमें क्या given है given क्या दिया है इसका जो base है यानि कि base क्या होगा इसका circular होगा आपको पता है cylinder के जो base और top दोनों क्या होते हैं circular होते हैं और ये जो base है इसका ये base है इसका इसने circumference दे रखिये ये circumference दे रखिये है कितनी 132 centimeter आपको पता ये एक circle है और circle की circumference क्या होती है formula क्या होती है 2 pi r यानि कि 2 pi r की value हमें दे रखिया है 132 cm और इसने height दे रखिया 25 cm इस cylinder की height कितनी है 25 cm और इसने पुछा है कि इस vessel में कितना पानी आ सकता है कितने लिटर पानी आ सकता है यानि कि इसकी capacity इसने पुछी है हम इसका volume निकाल लेंगे volume को हम cm cube में आएगा cubic cm में आएगा उसको हम लिटर में change कर देंगे हमारा question हो जाएगा तो देखो कैसे करना है सबसे पहले हमें height given है height of cylinder 25 cm हमने लिख ली radius हमने क्या माल लिए इसका r माल लिए इसka radius इस cylinder जो वेसल है identical वेसल है उसका radius हमने r cm हमने माल लिया ठेक है और हमें क्या given था circumference of the base यह जो circle है नीचे इसका base है उसकी circumference कितनी है 132 cm तो circumference of base यानि कि circumference of circle क्या होता है 2 pi r इसका formula क्या होता है 2 pi r pi की जगा हम 22 pi 7 रखेंगे r की value हम निकाल लेंगे r is equal to क्या हो जाएगा यह उदर जाएगा राइसी प्रोकल हो जाएगा यह 2 है 1 by 2 जब इक्वल के उदर जाएगा और यह 22 by 7 है यह 7 by 22 हो जाएगा अब इसकी हम cutting कर सकते हैं ठेक है यह 6 पे cut हो जाएगा और यह 2 थरी जा और 7 थरी जा 21 21 cm हमारा क्या आगा रेडियस आगा 21 cm हमने रेडियस इस बरतन का जो यह container था cylindrical vessel था इसका हमने radius निकाल लिया और height हमें पहले से ही पता थी आप क्या निकाल लेंगे हम volume of cylinder क्योंकि हमने यह निकालना है कि इस जो वैसल में कितना पानी आ सकता है ठेक है कितना इसमें लिटर पानी आ सकता है तो इसका हमें volume निकालना पड़ेगा और volume of cylinder होतता है pi r square h pi की value 22 by 7 r क्या है 21 है तो r square है तो 21 into 21 और h कितना है हमारे पास h हमारे पास 25 अब इसकी simple cutting कर देंगे 7 3 जा 22 3 21 और 25 इन सब की multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 3 4 6 5 0 cubic centimeter और हमें value किसे में चाहिए हमें liter में चाहिए अगर cubic centimeter को हमें liter में change करना है तो ये बात आप दिहां रखना इसको हम 1000 से divide कर देंगे vessel can hold water यानि कि capacity of vessel क्या आएगी इसको जब cubic centimeter को हम liter में change करेंगे तो 1000 से divide कर देंगे इसको 1000 से divide किया तो point आजएगा यहाँ जरो से 0 cancel तो 34.65 liter ये क्या आगया जो vessel है उसकी capacity आगी यानि कि उस vessel में इतना इतने liter पानी आ सकता है तो ये था question number 1 अब question number 2 देखते हैं इसका question number 2 है the inner diameter of a cylindrical wooden pipe अब ये pipe वाला question आ गया is 24 cm जो inner diameter है वो 24 cm है और outer diameter है इस pipe का वो कितरा है हमारे पास 28 cm the length of the pipe is 35 cm जो pipe की जो length है वो 35 cm है यानि कि जो cylindrical जो pipe है उसकी height 35 cm है find the mass of the pipe हमने pipe का mass निकालना है if 1 cm cube of wood has a mass of 0.6 gram ठीक है 1 cubic cm जो wood है उसका mass 0.6 gram है हमने total pipe का mass हमने निकालना है देखो क्या दिया हो है हमें एक ये hollow cylinder है यानि कि pipe है अगर हम उपर से उसको pipe को देखें तो ऐसी देखेगी हमें ये hollow है इस type से देखेगी ठीक है और इसका हमें क्या दे रखे है cylindrical wooden pipe का 24 cm inner diameter दे रखे है यानि कि inner radius कितना होज़ेगा ये पूरा कितना है 24 यहां से लेके यहां तक ऐसे 24 ठीक है तो यहां से लेके यहां तक यह होज़ेगा inner radius यानि कि 12 cm और हमें क्या दे रखे है outer diameter यानि कि पूरा या इस point से लेके इस point तक ये पूरा outer diameter हो जाएगा ठीक है यानि कि हमें inner diameter और outer diameter इस pipe का दे रखे है ठीक है और ये pipe अंदर से क्या है खोकली है इस तरह की है आप क्या सकते है इस तरह की pipe है ठीक है इसकी height तो कम है जैसे हमने ये tape लिए इसकी height तो कम है बगर यह ऐसा ही cylinder है ये hollow cylinder है इस तरह का या इस point से लेके इस point तक ये तो हो गया inner diameter और इस point से ये बाहर वाले point से लेके इस बाहर वाले point तक ये क्या हो गया outer diameter ठीक है तो हम क्या करेंगे इसका volume निकालेंगे pipe का और mass से multiply कर देंगे ठीक है देखो कैसे करना है तो height कितनी है इसकी 35 cm जो हमारे पास ये hollow cylinder था ठीक है उसकी height हमारे पास कितनी थी 35 cm लिख लिए हमने outer diameter कितना है इसका 28 cm तो outer radius इसको हमने capital R माल लिया radius 2 से divide कर देंगे 14 cm तो यहां इस point से लेके इस point तक कितना आगया ये ये आगया हमारे पास जो outer radius था 14 cm आगया ठीक है ऐसी inner diameter गिवन है हमे 24 cm inner radius क्या हो जाएगा 24 को 2 से divide करेंगे 12 cm ठीक है इसको हमने small R माल लिया ठीक तो outer radius हमें पता है inner radius पता है आपको पता है volume of wood used in the pipe यानि कि pipe का volume कितना है तो pipe का volume क्या होगा यानि कि कितनी उसमें लकडी लगी है कितनी wood लगी है यानि कि pipe का volume volume of external cylinder minus volume of internal cylinder ठीक है external cylinder का क्या होगा pi r square h और internal cylinder का भी होगा pi r square h मगर r इसका capital लिखना है हमने और इसका small लिखना है h दोनों की same रहेगी है height तो क्या रहेगी cylinder की internal की और external cylinder है उसकी height same रहेगी ठीक है यह को 2 cylinder पढ़ रहे है एक तो यह बाहर वाला cylinder तो अब r की value क्या है 14 है और h की value कितनी है यहाँ पर 35 है तो 14 into 14 और pi 22 by 7 ऐसी यहाँ पर r की value 12 square था तो 12 into 12 और यह pi 22 by 7 है और h 35 है अब इसको हम common लेके कर सकते है 22 by 7 और 35 इसमें भी है और इसमें भी है तो common ले लिया या आप सीधा भी कर सकते है इसको solve करो फिर इसको solve करो ठेक है फिर उसमें minus कर दो तो answer यह आज़ेगा ठेक है अबर common लेके करना है common लेके आप कर सकते है 22 by 7 into 35 common और अंदर क्या रहागा 14 into 14 यानि कि 14 into 14 क्या होता है 196 12 into 12 क्या होता है और 196 में से 144 minus करेंगे तो हमारे पास आएगा 52 इन दिनों की multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 5720 cubic centimeter यह हमारे पास क्या आया है यह हमारे पास आया है कि उसमें wood कितनी थी यानि कि जो pipe है उसका volume कितना था ठेक है तो wood का volume आ गए हमारे पास 5720 cubic centimeter अब wood का हमने mass बताना है कि total mass उसमें कितना था तो mass of 1 cubic centimeter of wood 0.6 gram यह हमें given था तो mass of 5720 cubic centimeter of wood इसको इससे कर देंगे multiply यह हमारे पास gram में अंसर आगया 3432 gram अगर इसको kilogram में change करना चाहते हैं तो 1000 से कर देंगे हम divide जैसी इसको 1000 से divide करेंगे आपको पता है ना 1 kilogram में 1000 gram होते हैं ठीक है इसलिए gram को जब kilogram में change करना है तो 1000 से divide करेंगे तो 3 के बाद यह 3 0 है 3 के बाद decimal आ जाएगा 3.432 kg यह क्या आ गया mass of pipe या फिर आप कह सकते हो जो wood है उसका mass यह आ गया है आपास आया 3.432 kg ठीक है 3.432 kg अब नेक्स्ट कोस्चन देखते हैं इसका कोस्चन नमबर 3 है a soft drink is available in 2 packs एक soft drink है वो दो pack में आता है एक tin pack एक tin can with a rectangular base of length, width, having height एक तो rectangular है ठीक है यह वोइड की shape का है जिसकी length, breadth और height हमें given है और दूसरा जो वो है plastic cylinder की उसमें आता है ठीक है यानि कि cylindrical है जो उसका diameter कितना है 7 cm है और height 10 cm है which container has greater capacity and how much हमने यह बताना है कि इन दोनों एक तो हो गया rectangular ठीक है किस container की capacity जादा है ठीक है यानि कि किसका volume जादा है यह हमने बताना है तो for tin can tin क्या है एक rectangular है यानि कि cuboid की shape का है उसकी length, breadth और height हमें given है हमने लिख ली तो capacity of tin यानि कि volume of cuboid क्या होता है आपको पता है volume of cuboid volume of cuboid होता है l into b into h तो l, b और h हमें given है तीनों की multi-like करेंगे तो हमारे पास है 300 cubic centimeter यह हमारे पास क्या आगी capacity आगी किसकी tin can की जो rectangular है यानि कि cuboid की shape का है ठीक है अब plastic जो हमें cylinder दे रख है उसका diameter कितना है 7 centimeter तो radius क्या हो जाएगा 7 by 2 centimeter और height कितनी है उसकी 10 centimeter ठीक है अब इसका हम capacity निकाल देंगे capacity यानि कि आप कह सकते capacity मतलब volume अब volume of plastic cylinder cylinder का volume का होता है pi r square h तो pi की जो 22 by 7 r कितना है 7 by 2 7 by 2 into 7 by 2 और height है हमारे पास 10 ठीक है अब इसकी cutting कर देंगे ठीक है 7 से ऐसे 7 कट हो जाएगा ऐसे 2 से ये कट हो जाएगा और ये ठीक है तो हमारे पास क्या आया 385 cubic centimeter ये आई हमारी plastic जो cylinder था उसकी capacity ये rectangular cylinder की थी sorry और cuboid की थी ये rectangular जो vessel था container था उसकी capacity थी ये और ये cylindrical की थी तो किसकी जादा है 385 यानि कि जो plastic cylinder है जो container है उसकी capacity जादा है तो difference ले लेनेंगे हम दोनो difference in the capacities of two container दोनों का जब हमने difference लिया capacity का 385 minus 385 cubic centimeter ये difference आगे दोनों का तो किसकी जादा है हम लिख देंगे does the capacity of plastic cylinder is greater by 85 cubic centimeter easy question था ये तो दोनों का हमने volume निकालना था और ये बताना था कि किसका volume जादा है यानि कि किसकी capacity जादा है अब next question देखते हैं इसका question number 4 है if the lateral surface area of cylinder is अब lateral surface area हमें cylinder का दे रखा है यानि कि cut surface area हमें दे रखा है cylinder का और height भी दे रखिए 5 centimeter then find radius of its base हमने इस cylinder का क्या निकालना है radius निकालना है इस तरह से हमें एक cylinder दियो हुआ है और हमें इसका cut surface area दियो हुआ है और इसकी height दिए या हमें radius find out करना है radius हमने इसका निकालना है और second part में हमने इसका volume निकालना है और pi की value लेनी हमने 3.14 easy question है तो बिल्कुल h हमें given है लिख लो height of cylinder 5 cm r हमें given नहीं है volume हमें निकालना है ठीक है तो और क्या given है lateral surface area lateral surface area of cylinder यानि कि जो curved surface area of cylinder हमें given है 94.2 square cm और cut surface area क्या होता है 2 pi r h होता है इसकी जगा हमने formula लिख दिया pi की value कितनी कही थी इसने 3.14 यह हमने लिख दी r हमें नहीं पता h हमें पता 5 ठीक अब इसका decimal हटाएंगे तो नीचे 100 आजेगा अब ये सारी चीज़ उदर जाके reciprocal हो जाएगी जब equal के उदर जाएगी इसका भी हमने decimal हटा दिया नीचे 10 आगया अब ये 2 था तो 1 by 2 हो जाएगा multiply और ये 100 by 314 और ये 5 by 1 था तो 1 by 5 अब इन सब क्यों हम कर देंगे cutting cutting करेंगे तो हमारे पास क्या आजेगा 3 आजेगा इसकी cutting कर लेना cutting करके क्या आजेगा हमारे पास 3 आजेगा यानि कि radius कितना आया 3 cm इस cylinder का radius हमने 3 cm निकाल दिया अब हमने क्या निकालना है volume निकालना है radius 3 cm है और height हमें पहले से ही पता थी कितनी 5 cm अब हम volume निकालना चाहते है volume of cylinder क्या होता है 3 और h क्या है h है हमारे पास h है हमारे पास 5 इन सब की करेंगे जब हम multiply तो हमारा answer आएगा 141.3 cubic cm ठीक है तो यह हमारा आगे volume दो चीज़े निकालना थी radius और volume तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों साथ शेयर जरूर कर देना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार